तो दुन्या के पांच ऐसे अनोखे ब्रीजेस के बारे में बताने वाला हूँ जिसे देखकर आपका दिमाद चक्रा जाएगा ये ऐसे ब्रीज है जहां जाने के बारे में आप सपने में भी नहीं सोचेंगे इन ब्रीजों में पैर रखते ही आपके कदम लड़ खडाने लगेंगे तो चलिए जानते हैं इन अनोखे ब्रीजेस के बारे में नमबर एक पर है रुई ब्रीज हमारी पिछली कुछ वीडियो में आपने चाइना के सिंगल ग्लास ब्रीज को देखाई होगा लेकिन ये ब्रीज उन सबी से बहत अलग है इस ब्रीज को डबल डेकर ग्लास ब्रीज के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि इसमें दो फ्लोर में ब्रिज बना हुआ है और इसके स्टार्टिंग और एंडिंग पॉइंट में ग्लास का एक प्लेटफॉर्म भी बना है इस ब्रिज को बनाने में तीन साल का समय लगा था ये ब्रिज 100 मिटर लंबा है और जमीं से 140 मिटर के उचाई पर बना है अगर आप एडवेंचर के सौकिन है तो आपको इस ब्रिज पर जरूर जाना चाहिए दोस्तो इस अनोखे ब्रिज के लिए एक लाइक को बनता है तो जल्दी से इस वीडियो को लाइक कर दे दूसरे नमबर पर है म्यूजिकल इसकाई वाटरफॉल ग्लास ब्रिज इस ब्रिज को जमीं से लगभग 500 मिटर के उचाई पर बनाया गया है ऐसा ब्रिज आपने आज से पहले कभी नहीं देखा होगा ये ब्रिज बांकी ब्रिज से बहत अलग है क्योंकि इसमें ग्लास के साथ साथ आपको एक आर्टिफिस्यल वाटरफॉल भी देखने को मिलता है और रात के समय तो ये ब्रिज और भी ज़्यादा खुब्सूरत लगता है इस खुब्सूरत वाटरफॉल वाले ग्लास ब्रिज को देखने के लिए लोग यहाँ दूर-दूर से आते हैं क्योंकि इस ब्रिज के ऊपर से बेहदी खुब्सूरत नजारा देखने को मिलता है तीसरे नमबर पर है ग्लास ब्रिज सेंट्रल चाइना से कुछ किलोमिटर की दूरी पर बना ये ब्रिज दुन्या का सबसे अनोखा ब्रिज है इस ब्रिज को बनाने में आठ महिने का समय लगा था साल 2018 में इसे पब्लिकली ओपन कर दिया गया था ये दुन्या का पहला लॉंगेच सर्कुलर ग्लास ब्रिज है ये ग्लास ब्रिज प्लेटफॉर्म से 30 मिटर आगे निकला हुआ है इसे जमिल से 50 मिटर की उचाई पर बनाया गया है चाइना के बारे में तो आप सभी जानते ही होंगे टेकनोलोजी के मामले में चाइना हर देश से एक कदम आगे ही रहता है चाइना ने बीजिंग में एक ऐसे सांदर ब्रिज का निर्मान किया है जिसे देखकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे ये इंसानों जोरा बनाए गए सबसे सांदर इस्ट्रक्चर में से एक है ये ब्रिज समुदर तल से लगभग 768 मीटर की उचाइपर बना है यहाँ जाने वाले लोगों का कहना है कि इससे जदा भ्यानक और एडवेंचरर जगा उन्होंने पहले कभी नहीं देखी इस ब्रिज पर चड़ने के बाद नीचे देखने की कोई हिम्मत भी नहीं करता कुछ लोग तो इसमें बड़ी आसानी से चल लेते हैं जबकि कुछ लोग की फट के हाथ में आ जाती है इस ब्रिज को यूएफो के सेफ में बनाया गया है यह दुन्या का सबसे लंबा सरकल ब्रिज है इसे बनाने में टाइटेनियम, एलोय, स्टील, केबल और आर्मर ग्लास का इस्तेमाल किया गया है इसे बनाने वाले इंजिनियर्स और डिजाइनर का कहना है कि एक समय पर इसमें 900 टूरिस्ट खड़े हो सकते हैं इस ब्रिज में हर साल 3,00,00 से भी ज़ादा लोग घूमने आते हैं तो दोस्तो आज की इस वीडियो में बस इतना ही अगर आप इस वीडियो का पार 2 भी चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में पार 2 जरू लिखना मैं इसका पार 2 लेकर जरू रहूँआ और ये वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक कर देना और इसी तरह की और वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना वीडियो देखने के लिए धन्यवाद